हेलो और मैं डियर स्टुडेंट्स लाश्ट वीडियो के अंदर हम आपके जो चैप्टर सिक्स ताउस के कोश्ट अंसर डिसकस कर रहे थे बट उसके अंदर हमने एक्टिविटी जो फर्स्ट ताउस का कुछ पार्ट कवर किया था तो वीडियो एंड होगी थी आज हम जो एक कोश्ट अंको देख लिए थे हमने क्या किया था ताकि तोड़ा था असका लर्न हो जाएगा ओके तो यहां से स्टाटिंग थी कि विच फेस्टिवल इस और सो कॉड़ विचे देशमी इसका ऑफ्षन सी सही था दुशेहरा फिर कोश्ट सेकेंड था दुशेहरा इस दा फे कोशन थे यह हमने अच्छे से डिसकस कर लिये थे आप इसके आंसर भी देख सकते हो नू बाक्यों सबी के अंदर यस आएगा फर्स्ट के अंदर नू आएगा तो आज हम जो इसका जो कोशन आंसर उसको देखते हैं पहला कोशन वाई डू भी सैलिवेट दुशेहरा हम राम्स विक्ट्री तो यह आपका राइट आंसर रहेगा मैं यह पर टिक कर देता हूं कहां पर है ओके तो आपका अंसर यह रहा है वी सैलिवेट दुशेहरा इन ओनर आफ राम्स विक्ट्री इसके बाद में चलते हैं कोशन नमबर सेकेंड पर तो रोसलें तीस कांसर रहे विचे सीन और एनेक्टर ओन दा स्टेज की राम्स लिला क्या है और स्टेज पर क्या दिखाया जाता है हम इसको पढ़ लेते हैं लाइन टू लाइन ओके राम्नीबर अरे दिस्क्राइब दा स्टोरे अफ राम इमनु पूरी आंवरी यहां तक आरा पड़ा साइब क्या होता है एवरी डे मैंनी सेल्स ऑफ राम्स लाइफ सच एस नार्द मुव राम जनम राम विवाज राम ब्रमास ताड़कवद पंचवटी सेंसी ताहरण हनुमान मिलन बर्निग अफ लंका सेत्तु निर्मान एंड राम राम रावन युद्ध और इनक्ट क्योंते हैं आगे कोषिजन नमर्ब थड़़ पर कोषिण नमर्थ्रड पर कोषिण नमर्थ अजिविवा आगे में बच्चें दुशेरे को कैसे मनाते हैं तो इस स्कार्ट आप देख पारे होगे स्कृइन पर लिखा हुआ है। चिल्डरन इंजॉइ और प्लेंग दृइ की इसके कारण बगवान राम को मारना पड़ा इसका अंसर देखिए रावन स्वाइफ एट राम स्वाइफ एड टेकन हर टू लंका रावन का दोश था कि उसने राम की पतनी का अपहरन किया था किड्नैप किया था और मातासिता को अपने साथ लंका में ले गया था तो स्टुडेंट्स यह आपके जो कोशन थे वो यहां पे पूरे हो चुके हैं जो लिखने वाला वर्कताब का आगे बुक के अंदर जो फिलफ करने में देखते हैं आगे एक्टिविटी नंबर सैकने यहां पे शुरू हो हुए है इसके अंदर लिखा हुए कि चूद क्रेक्ट वर्ड फॉर्म आप दा बॉक्स एंड फिल इन दा बुलेंक की सही वर्ड को चुनकर आपको ब्लैंक जो खाली स्थान है बहाँ पर बढ़ना है पहले जैसे विक्ट्री विक्ट्री उत जीतना प्रफॉर्म मास्क्स एरोज क्रेकर्स तो फर्स्ट देखिए आंसर मैं बाद में शो कर दूँ है एक बार पहले सुन लिजिए बी एक्स्प्लोड ओन दिपावली इसका अंसर रहेगा क्रेकर्स नमबर सैकेंड एक्टर्स कम्स ऑन दा स्टेज एक्ट्रें उस स्टेज पर आते हैं एंड डैश द हैगा मास्क तो कि मास्क पहनते जो भी उनको करेक्टर अच्छा लगता है उनके मुखों टेप अपने चेहरे पर पहनते हैं बच्ची नमबर फॉर पर है इंडिया गॉट डैश और पाकिस्तान इन दा कारगिल वार तो विक्ट्री जीत कारगिल के वार के अंदर इंडिया विजे ही हुआ था जीत असल की थी नमबर फाइफ पर है अर्जुन एम्ड इस डैट एड़ डावर्ड आईज एरो एरो यनकी इसकांसर एगा एरो की अर्जुन का ये एम था कि वो चिडिया की आंक में निशाना लगाएगा अगर आपको नहीं समझ वे आए तो यह आपक पहुज करके अपनी बोक के अंदर निन को फिल कर लीजिए नंबर एक रैकर्स नंबर सैकेंड नंबर थर्ड मास्कर आपकर देखते हैं टर में क्या करना है पढ़ड़ते हैं लुक एट दीज पिक्टर्स एंड अब्जर्फ पुजिशन्स ओफ दा माउस एंड आउल यह नहीं कि आपको प्री पुजिशन्स से यहां पे दे गई हैं यहां पे वीडियो के अंदर थोड़ी सी पिक क्लियर नहीं है बट आप अपनी नोटबुक के अंदर इसको देख सकत जाद रखना अंडर जब कोई चीज किसी के नीची होती है तो अंडर नमबर सेकिड़ पर जब कोई चीज किसी की उपर होती है तो उसको और बोलते है के अंदर जैसे box के दिखाएगे डिब्बे के अंदर हम उसे बोलते हैं में नंबर आगे जो कोई चीज किसी की ऊपर होगा टच कर टच किये हुए है उसको और बोलते हैं अगर उपर टच नहीं तो ऑबर जैसे आपके उपर चत का जो फैन होता है न वह आपके उपर होता है वह आपको सिर्फ को टच नहीं करता बट जैसे आप किसी बैड़ के उपर बैठे हो या कोई बुस्तक आपकी मीज के उपर पड़ी है वो टच कर रही है उसके लिए ओन आएगा आगे जो दिया हुए है इन फ्रंट ओफ किसी चीज के सामने होना और बियाइंड किसी चीज और नेक्स्ट जो नेक्स्ट टू किसी चीज के बाद में होना किसके बाद में इची जाएगी ऑके तो आगे कुछ एक्टिविट्स दी हुए है देखते है क्या लिखा हुए है अच्छा आगे कुछ और पिछ पिक्क्क पिक्नी हुई hay तेको यहां पर फष्ट में ओन है वो ओलू है जो आउल है वो अस बोक्स के उपre ओन फिर जो ओल है वो बोक्स के नीचे तो अंडर फिर जो नेक्सट बोक्स के बाद में ओलू है तो box के आगे है तो in front हो गया in front of box यह behind है तो behind the box हो गया अब दो चीजों के बीच में होता है तो उसके between बहुत है जो दो चीजों के बीच में हो तो between जैसे कि all is between boxes two boxes दो box के बीच में है आगे है around यहने के चारों और गोल गोल ठीक है around जैसे all is flying around the pole pole के चारों और गोम रहा है आगे है through किसी चीज में से होकर गुजर जाना through owl passes through the box box में से गुजर गया अब आगे दिखते है कि करना केस में in the first image तो यहां पर आपको बताए भी गया है देखो first image में क्या लिखा हुआ है the mouse is under the box क्योंकि is in under जो आपका है the mouse is under तो under आपकी pre-position है the mouse is over the box तो over आपकी pre-position है position किसी चीज की position उताना pre-position the mouse is in the box किसी चीज के अंदर होना तो in आएगा second image के अंदर the owl is on the box block ब्लोक के उपर है the owl is under the block ब्लोक के अंडर है यह ब्लोक के नीचे है the owl is next to block ब्लोक के बाद में है तो यह हिंदी में लिखा हुआ है इसको पढ़ सकते हो आप these underline words are called pre-position तो यह मैंने आपको पहले बता दिया यह जो किसी चीज के position बताते हो तो इसको English grammar के अंदर pre-position कहते है they are used to before a noun or pronoun to show place position time method and other type of relations between two nouns and pronouns तो यह noun pronoun के उनकी conditions उनकी positions और पूजिशन पर टाइम बताने के लिए time method बताने के लिए use किया जाते हैं तो आगे अब यहां पर आपकी book के अंदर ऐसे पिक के यहां पर दी हुई है यह book ने जो पार्ट के तब book की pick up देख लिजी हमने यह कर लिया सारे का सारा ठीक है यह सारे के सारा अपने finish कर लिया यहां पर pick भी clear है तो इसके जो आगे question दी हुए है देखो यह activity आपको ball की condition बताते हुए box के अंदर लिखना है कि यह क्या आएगा इसके अंदर तो पहले आप द्यान से देख लिजी मैं answer इसके बोल दूँगा फिर answer आप लिखने के लिए write करने के लिए मैं आपको pick भी show क कर दूँगा तो आप वहां से इसके answer write कर सकती हूँ तो देखे पहला pick के अंदर आप देखे ball box के क्या है अंदर है तो जब कोई चीज किसी चीज के अंदर होती है तो हम कहते हैं इन first में in आएगा second के अंदर ball अब उपर है वो टच भी की हुए है उसका on आएगा third के अंदर box के नीचे है under आएगा number four में box के बाद में है तो next two आएगा number five पर उसके पीछे है तो behind आएगा आगे है तो in front of आएगा और दो चीजों के बीच में है तो between आएगा पहले तो आप यहां पे पूरे के पुरा बरो गई first के अंदर क्या आएगा second में क्या आएगा मैं अभी show कर दूँगा चलो फिर आपको show कर देता हूं मैं just wait तो आप यह answer देख लीजिए यह आपको नीचे आपकी activity दी हुए है इसके अनर फिल करना है और यहीं से देख लीजिए आपको क्या लिखना है तो फिर्स्ट काएगा wall is in the box second the ball is on the box the ball is under the box the ball is next to the box the ball is behind the box the ball is in front of the box the ball is between the boxes तो यह आपकी बी activity थी जैने कि यह activity नंबर थी थर्ड थर्ड एक्टिविटी का आपने जो ए पार सब वो देखा बी की जो इसके question आपको क्लीर होगा आप यह वीडियो को pause करके इसको अच्छे से पनी notebook के अंदर write कर लीजिए book के अंदर note कर लीजिए तो student यह आपका जो पहले वीडियो के अंदर पने chapter को पड़ा था उसके कुछ question छूट गए थे मने थोला starting की थी और इस वीडियो के अंदर आपका जो पूरा chapter था उसको complete कर लिया जो आपका chapter number 6 था दा दुशेरा दुशेरा फेस्टिवल I hope कि आपको यह वीडियो अच्छे लगी होगी पसंद भी आई होगी और आपने इसको अपना home रख भी अच्छे से कर पाओगे अगर अच्छा लगे तो वीडियो को like कर सकते हो चैनल को subscribe कर सकते हो अपने दोस्तों को share कर सकते हो आगे की जो वीडियो आएगी हम उसके अंदर आपका जो chapter number 7 है who will play with me मेरे साथ कौन खेलेगा इसको अच्छे से पढ़ेंगे कहानी होगी देखते है क्या इस chapter में तो मिलते हैं next वीडियो में तब तो के लिए bye bye thanks for watching